हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। USA और China के बीच में रिलेशन हम कह सकते हैं कि 1950 से ही खराब है, लेकिन बीते 5-6 सालों में ये रिलेशन और भी खराब हुआ है। दोनों देश एक दूसरे के बारे में बढ़ चढ़कर मीडिया में या प्रेस में नेगेटिव स्टेटमेंट्स देते हैं, लेकिन उसके बावजूद यूएस और China दोनों एक दूसरे के ऊपर हाईली डिपेंडेंट है। इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझेंगे कि किस तरीके से China और यूएस एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है और क्यों डिप्लोमेसी में ये कहा जाता है कि war is the failure of diplomacy. इसके पहले कि वीडियो में आगे बढ़ूं, आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो ये आप लेटेस्ट डेटा देख सकते हैं 2024 का, जहां पे ये बताया जा रहा है कि किस तरीके से 1985 से लेके 2023 तक USA China से बढ़ चढ़कर सामान इंपोर्ट किया है। 1985 में यूएस China से कुछ 3.86 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का व्यापार करता था, वहीं साल 2023 में ये बढ़कर हम कह सकते हैं कि 427 बिलियन अमेरिकन डॉलर से भी अधिक हो चुका है। तो इस चीज को आप थोड़ा सोचिए और समझिए कि अगर कोई भी देश किसी से लगभग 450 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का अगर वो ट्रेड कर रहा है तो कहीं ना कहीं जो इंपोर्टिंग कंट्री है वो काफी हाईली डिपेंडेंट है उस देश के ऊपर। एज अ रिजल्ट अगर एनी चांस China वो सामान भेजना बंद कर दे यूएस को, तो यूएस के पूरे मार्केट में कोहराम मच जाएगा और यूएस इसके लिए तैयार भी नहीं है। तो ये भी हम एक वजह जान सकते हैं कि किस तरीके से अगर आपका देश बढ़ चढ़कर एक्सपोर्ट करता है तो सामने वाला देश कहीं ना कहीं आप पे वो डिपेंडेंट हो ही जाता है। इस चीज को हम एज एन इंडियन सोच सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या हमारे पास इतनी क्षमता नहीं है कि हम भी कुछ हद तक अपने देश में रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ाएं और कोशिश करें मैक्सिमम एक्सपोर्ट करने का। वहीं दूसरी तरफ अगर हम ये देखें कि China आखिर में यूएस से क्या लेता है, तो साल 2023 में या साल 2023 तक China US से कुछ 151 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का वो सामान इंपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि किस तरीके से China और यूएस के जो आपस में बायलैटरल ट्रेड है वो लगभग लगभग कुछ 600 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का है एनुअली अप्रोक्सीमेटली। ये अमाउंट अपने आप में इतना बड़ा हो जाता है कि शायद एक नॉर्मल इंसान इसे समझ भी ना पाए। यूएस दुनिया की नंबर 1 इकॉनमी है, China दुनिया की नंबर 2 इकॉनमी है। कहीं ना कहीं China भी ये चाहता है कि वो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे एज एन गार्जियन की भूमिका निभाए। वहीं यूएस हम कह सकते हैं कि बीते कुछ सालों में यूएस का जो डोमिनेंस था वो कुछ घटा है। उसके बेस्ट दो एग्जाम्पल्स हम देख सकते हैं। एक तो जिस तरीके से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर यूएस नहीं रोक पाया, और वहीं दूसरी तरफ लगभग 6 महीना से ऊपर हो गया है इजराइल और हमास आपस में लड़े हुए हैं, जहां पे कहने की जरूरत नहीं है कि बहुत ही रैंडम तरीके से इजराइल गजा में बॉम्बिंग कर रहा है। इसके अलावा समय दर समय हम लोग ये देखते रहते हैं कि China ताइवान को धमकाता रहता है, बहुत हद तक फिलीपींस को धमकाता है, बहुत हद तक आपका साउथ कोरिया से वो लड़ता रहता है। तो ये एक्चुअली लड़ता नहीं है, वो इन देशों का रिएक्शन चेक करता है और कहीं ना कहीं वो ये देखता है कि यूएस का क्या रिएक्शन आता है। सो चाइना उन सभी देशों को सपोर्ट करता है जिन देशों का यूएस के साथ रिलेशंस अच्छे नहीं है। वहीं दूसरे हाथ पे अगर हम देखें तो यूएस उन सभी देशों को सपोर्ट करता है जिन देशों का चाइना के साथ रिलेशन अच्छे नहीं। फॉर एग्जाम्पल ताइवान हो गया, साउथ कोरिया हो गया या फिलीपींस हो गया या भारत हो गया। तो बीते कुछ सालों में ये सब कुछ देश काफी क्लोज हुए हैं यूएस के। वहीं दूसरी तरफ अगर हम ये कहें तो मिडिल ईस्टर्न रीजन में चाइना बढ़ चढ़कर अपने प्रेजेंस को वो बढ़ा रहा है। तो ये सब कुछ छोटे बड़े एग्जाम्पल्स है जो कि हमें बता रहा कि किस तरीके से दोनों देशों के बीच में रिलेशन खराब है, उसके बावजूद दोनों एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है, लेकिन दोनों देश कभी भी एक्चुअल वॉर में जाना अफोर्ड नहीं करेंगे। बीते कुछ सालों में USA और चाइना एक दूसरे को काफी सस्पिशियस तरीके से देख रहे हैं। जहां पे 2013 में चाइना के प्रेसिडेंट बनते हैं शी जिन, तब से लेके ये अब तक कोशिश कर रहे हैं कि अपने आप को एक ग्लोबल लीडर की तरह प्रेजेंट करें और यूएस को रिप्लेस करके वो चाइना को लाएं एज एन ग्लोबल पावर या as an global power house. और ये गलत भी नहीं है। जिस तरीके से यूएस हर वक्त ये कोशिश करता है कि पूरे दुनिया में अपना पकड़ को बना के रखे, वैसे ही कुछ चाइना चाहता है और वैसा ही कुछ लमसम भारत भी करने की कोशिश करता है। लेकिन जिस देश की इकोनॉमी जितनी स्ट्रांग रहेगी, जो देश जितना एक्सपोर्ट करेगा, कहीं ना कहीं ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे उस देश को उतना ही बेनिफिट मिलेगा। चाइना हर उस देश के साथ व्यापार करता है जिस देश के साथ यूएस के संबंध अच्छे नहीं है। खास करके अगर हम ईरान देख लें या रशिया देख लें या चाइना का इन्वेस्टमेंट हम देख लें मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में। बीते कुछ सालों में ऐसा देखा गया है कि यूएस और चाइना दोनों एक दूसरे के लोगों को पकड़ के बोलते हैं कि ये लोग कहीं ना कहीं उनके देश में जासूसी कर रहे थे या करवा रहे थे। एज ए रिजल्ट यूएस बहुत सारे जो चाइनीज प्रोडक्ट्स थे उसको अपने देश में बैन कर दिया या तो उसके ऊपर जो इंपोर्ट ड्यूटी था उसे काफी बढ़ा दिया। ऐसा ही कुछ चाइना के द्वारा भी किया गया है, जहां पे गवर्नमेंट ऑफ चाइना अपने लोगों को ये कहते हैं कि वो एप्पल के प्रोडक्ट्स या वैसे कोई भी कम्युनिकेटिंग डिवाइस का इस्तेमाल ना करे जो कि यूएस में बना है। उसके पीछे वजह दिया जाता है कि यूएस कहीं ना कहीं चाइनीज नेशनल्स के ऊपर नजर रख रहे, यानी कि जासूसी कर रहे हैं। पिछले साल नवंबर के महीने में San Francisco USA में प्रेसिडेंट बाइडेन और प्रेसिडेंट शी मिले थे, जब San Francisco में Asia-Pacific Economic Cooperation summit को ऑर्गेनाइज किया गया था। Asia-Pacific Economic Cooperation का भारत मेंबर नहीं है, इस बात का ध्यान रखा जाए। सो नॉर्मली geopolitics में क्या देखा जाता है कि अगर आपके देश का कोई लीडर किसी दूसरे देश में जाते हैं तो वहां पे उनको किस तरीके से वेलकम किया जाता है, जो होस्टिंग कंट्री है उनका क्या बॉडी लैंग्वेज था और कितना एक्साइटेड होके वो आपको वेलकम करते हैं। तो ये सब कुछ साइन और सिम्टम्स होते हैं जिससे कि अंदाजा लगाया जा सकता है कि आपके देश का या आपके देश का लीडर का या लीडर्स का क्या इंपॉर्टेंस है। तो जब प्रेसिडेंट शी गए थे पिछले साल नवंबर के महीने में San Francisco, तो बढ़ चढ़कर वहां के जो बिजनेसमैन थे और साथ में हाई रैंकिंग यूएस के ऑफिशियल्स, वो सभी कोई उनको वेलकम करते हैं और अपना एक्साइटमेंट को शो करते हैं। ध्यान रखिए कि जब भी अगली बार भारत में Elon Musk या Tim Cook या इनके जैसे कोई बड़े बिजनेसमैन आएंगे तो सिर्फ उनके आने से ही भारत की इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होती है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट तब होता है जब Elon Musk सच में भारत में इन्वेस्टमेंट करेगा और वो इन्वेस्टमेंट सच में ग्राउंड में दिखना शुरू हो जाएगा। कितनी बार ये होता है कि सिर्फ अनाउंसमेंट किया जाता है और हम उस अनाउंसमेंट को सुन के ही खुश हो जाते हैं। तो जो बिजनेसमैन होते हैं उनको देश से कोई मतलब नहीं होता, उनको मतलब होता है अपने बिजनेस से। टेस्ला का बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या असेंबलिंग यूनिट चाइना में है और टेस्ला अपने असेंबलिंग यूनिट को आउटसाइड चाइना ले जाने के बारे में बहुत बार वो सोचेगा। उसके पीछे का वजह यह है कि चाइना दुनिया का मोर देन 50% इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स को बनाता है। चाइना के इंफ्रास्ट्रक्चर्स काफ़ी अच्छे हैं। तो कहने का मतलब है कि एक कंपनी क्या चाहेगा, वो ये चाहेगा कि वो जिस देश में अपने मैन्युफैक्चरिंग को कर रहा है उस देश में उसको मैक्सिमम उसके काम का जो कंपोनेंट्स है वो मिल जाए और जो ट्रैवलिंग टाइम है वो भी कम हो जाए। और उसके बाद जिस तरीके से प्रेसिडेंट शी मीडिया को ब्रीफ करते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से मीडिया को ब्रीफ करते हैं और ये बताते हैं कि किस तरीके से USA और चाइना अगर आपस में अपने रिलेशन को अच्छा नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं इसका नुकसान जो है वो यूएस को भी होगा, वो चाइना को भी होगा। यूएस और चाइना दोनों एक दूसरे के ऊपर बढ़ चढ़कर एलिगेशंस लगाए हैं, लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से प्रेसिडेंट शी उन सब मुद्दों को टच नहीं करते हैं और बहुत ही फ्यूचरिस्टिक तरीके से ये बताते हैं कि USA और चाइना को आपस में कोलैबोरेटिव तरीके से काम करना चाहिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे कि चाइना का जो राइज है वो इकोनॉमिक साइड पे ज्यादा हुआ है। कहने का मतलब है कि चाइना इतना ज्यादा सामान को एक्सपोर्ट करता है कि उसे समझ में आ गया है कि जितना ज्यादा वो देशों को अपने अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाएगा उतना ही ज्यादा जो एडवांटेज है वो चाइना को मिलने वाला है। बीते कुछ सालों में अमेरिकन कंपनीज जो चाइना में काम कर रहे थे, खास करके जो कम्युनिकेशन डिवाइसेस या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो बनाते थे, उन सभी के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ चाइना का काफी स्ट्रॉन्ग क्रैकडाउन है। एज ए रिजल्ट बहुत सारे कंपनीज जो हैं वो चाइना से छोड़ के जा रहे हैं। जब मैं कह रहा हूं कि वो चाइना से जा रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो अपना पूरे के पूरे ऑपरेशन को शट डाउन कर रहे हैं, बल्कि वो कुछ हिस्से को आउटसाइड चाइना ले जा रहे हैं। उसके पीछे का वजह अगेन वही दिया जा रहा है कि चाइना ये कहता है कि ये सब जो अमेरिकन कंपनीज है वो in a way government of US के लिए काम करता है और चाइना का डेटा को इकट्ठा करता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ कुछ एक्सपर्ट्स हैं, उनका ये मानना है कि चाइना उन्हीं सब कंपनीज को टारगेट करता है जिस कंपनी को चाइना सोचता है अपने देश में डेवलप करने के लिए। कहने का मतलब है, अगर हम एक एग्जाम्पल की मदद से ये समझते हैं कि कोई एबीसी कंपनी है जो कि यूएस की कंपनी है और वो चाइना में मैन्युफैक्चरिंग करता है सेमीकंडक्टर को, तो चाइना उन्हीं सब कंपनी को टारगेट करते हैं जो कंपनी कुछ वैसे प्रोडक्ट्स बनाते हैं जो चाइना खुद भी बनाना चाहता है। तो अगर चाइना की कोई कंपनी है जो सेमीकंडक्टर बनाना चाहती है तो चाइना कोशिश करता है कि अपने देश का कंपनी को प्रमोट किया जाए और जो दूसरे देश का जो कंपनी है उसको रोका जाए। उसके बाद भी जिस तरीके से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है, तो अब तक मीडिया में ये न्यूज़ नहीं आया है कि चाइना रशिया को वेपन्स दिया है, या अब तक मीडिया में ये भी नहीं आया है कि चाइना ईरान को बढ़ चढ़कर किसी टाइप का वेपन्स या डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में वो हाथ या डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में वो ईरान के साथ कोलैबोरेट कर रहा है। कुछ छुटपुट न्यूज़ आते होंगे, लेकिन बहुत बढ़ चढ़कर इन सब मामलों में न्यूज़ नहीं आया है। तो कहने का मतलब है कि चाइना बहुत ही केयरफुली उन सब देशों के साथ दोस्ती कर रहा है जिनके रिलेशन यूएस के साथ अच्छे नहीं है, और बहुत ही लिमिटेड तरीके से दोस्ती कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि किस तरीके से हर डील में चाइना को ही फायदा पहुंचे। अगर आप इन सब आर्टिकल्स को खुद से पढ़ेंगे तो I am sure कि जो क्लैरिटी होगा वो और भी ज्यादा अच्छे से आएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.